रज़वी किताब घर, पेज नंबर 159 मुकाशफ़तुल क़ुलूब। उनकी खिदमत कर जन्नत उनके कदमों में है। तिर्मिज़ी में है, हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु से एक शख्स ने आकर कहा, मेरी माँ मुझे बीबी के तलाक देने को कहती है। आपने फरमाया, मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है। आपने फरमाया, माँ बाप जन्नत का दरमिया दरमियानी दरवाज़ा है, चाहे तो उसे बर्बाद कर दे और चाहे तो उसकी हिफाजत कर। इब्ने हिब्बान की रिवायत है, एक आदमी ने हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु से शिकायत की कि मेरा बाप पहले तो मुझे मुझे शादी करने को कहता रहा और अब कहता है कि अपनी बीवी को तलाक दे दो। आपने फरमाया, ना मैं तुझे वालदैन की नाफरमानी के लिए कहता हूँ और ना ही बीवी को तलाक देने के लिए कहता हूँ। मैं तुम्हें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी हुई हदीस सुनाता हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाप जन्नत का दरमियानी दरवाज़ा है, तेरी मर्जी है उसकी हिफाजत कर या उसे छोड़ दे। सुने अर बआ इब्ने हिब्बान और तिर्मिज़ी की रिवायत है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि मेरे निकाह में एक औरत थी जिसे मैं बहुत पसंद करता था, मगर मेरा बाप उसे अच्छा नहीं समझता था। मेरे बाप ने कहा, उसे तलाक दे दो, तो मैंने इनकार कर दिया। मेरे बाप ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाकर वाक़या सुनाया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि बीवी को तलाक दे दो। मुसनद अहमद में रिवायत है कि जो लंबी उम्र और रोज़ी के ज़्यादा होने की तमन्ना रखता है वह वालदैन वालदैन के साथ हुस्न सुलूक करे और सिला रहमी करे। अबू यहया और हाकिम की रिवायत है, आपने फरमाया, जिसने वालदैन से हुस्न सुलूक किया उसे मुबारक हो कि अल्लाह ताला ने उसकी उम्र बढ़ा दी। इब्ने माजा, इब्ने हिब्बान और हकीम की रिवायत है, आपने फरमाया, आदमी गुनाहों के वजह से रोजी से महरूम हो जाता है। दुआ तकदीर को लौटा देती है और हुस्न खुल्क उम्र को दराजी अता करता है। तिर्मिज़ी है कि है एक रिवायत है, दुआ कज़ा को लौटा देती है और हुस्न सुलूक उम्र को लंबी कर देता है। हकीम की रिवायत है, दूसरे लोगों की औरतों से दरगुजर करो, तुम्हारी औरतों से दरगुजर किया जाएगा। अपने वालदैन से हुस्न सुलूक करो, तुम्हारी औलाद तुमसे हुस्न सुलूक करेगी। तबरानी की रिवायत है, अपने वालदैन से हुस्न सुलूक करो, तुम्हारी औलाद तुमसे हुस्न सुलूक करेगी और तुम दरगुजर करो और तुम्हारी औरतें भी दरगुजर करेंगी।